नमस्कार, बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ स्वामी नित्यानंद। आप सभी के समक्ष उपस्थित हूं अक्टूबर मंथ का मासिक राशिफल लेकर के मिथुन राशि वालों के लिए। कैसा रहेगा मिथुन राशि वालों का इस पूरे माह उतार चढ़ाव, कैसे इनके जीवन में इस मंथ में रहेंगे संघर्ष, क्या कुछ है इनका भाग्य का मीटर, इस मंथ में आपको सब कुछ बताएंगे हम। पूरी वीडियो को आप देखते रहें। मिथुन राशि वालों के जीवन में इस मंथ में कैरियर क्षेत्र में अच्छी सफलता प्रदान होगी। कैरियर क्षेत्र में लेकिन संघर्षों के साथ, संघर्ष के बिना आपके जीवन में मिथुन राशि वाले इस महीने में आपको बिना संघर्ष के, बिना काम के एक रुपया भी नहीं मिल सकता है। इसलिए आपको अपने परिश्रम को अपना भाग्य समझकर मित्र काम करना होगा। और अगर आप अपने परिश्रम को मित्र अपना भाग्य समझेंगे, निश्चित ही आपके जीवन में मैं कह सकता हूं कि सफलताएं कदम चूमेंगी। इस मंथ में अगर आप अपने आलस्य को भाग्य समझेंगे तो मैं कह सकता हूं कि आलस्य आपका आपको बर्बाद भी कर सकता है और बर्बाद अच्छे अच्छों को कर भी दिया है। इसलिए मित्र मिथुन राशि के जातक जातिका मेरे प्यारे हैं आप, बहुत मैं आपसे प्रेम करता हूं और आपके लिए सटीक भविष्यवाणी, एक्यूरेट भविष्यवाणी खोज खोज करके, शोध करके मैं लेकर के आता हूं जो आपके लिए सटीक और सही होती है। विशेष अगर आप नौकरी के लिए बहुत दिनों से परेशान थे, मिथुन राशि वाले जातक जातिका, अगर आप नौकरी के लिए मित्र परेशान थे तो नौकरी आपकी इस मंथ में 6 अक्टूबर से लेकर के 16 अक्टूबर के बीच अगर आप प्रयास करते हैं नौकरी के लिए, आपको निश्चित ही सक्सेस मिलेगी। स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं से आपको मित्र इस मंथ में मुक्ति मिलेगी। अगर आपका कोई असाध्य रोग था उस रोग से मुक्ति मिलेगी, लेकिन आपको हिदायतें बरतनी होगी। डॉक्टर की डॉक्टरी ट्रीटमेंट आपको कंटिन्यू करते रहना होगा, साथ ही साथ आपको डॉक्टर के परामर्श को कंटिन्यू लेते रहना होगा, अन्यथा आपके रोग बढ़ भी सकते हैं। मिथुन राशि वाले मेरे प्यारे जातक जातिका, अगर आप प्रेम में पीड़ा पा रहे थे तो आपको इस मंथ में प्रेम की पीड़ा से मुक्ति मिलेगी, लेकिन क्रोध को त्यागना होगा। अगर आप मित्र क्रोध को करेंगे तो आपको पीड़ा कंटिन्यू जैसे मिल रही थी वैसे ही मिलेगी। इसलिए क्रोध को परित्याग करें, मैं के ईगो को समाप्त करें, निश्चित ही आपके जीवन में मित्र आपको सफलता प्रदान होगी। साथ ही साथ अगर आप बिजनेस को लेकर काफी टाइम से चिंतित थे, मिथुन राशि वाले, अगर काफी टाइम से मित्र आप बिजनेस को लेकर परेशान चल रहे थे, 6 अक्टूबर से लेकर के 26 अक्टूबर का समय आपके बिजनेस के लिए बहुत अच्छा है। इस टाइम पे आप बिजनेस में दिल खोल करके माल पैसा कमा सकते हैं और अपने बिजनेस को ग्रोथ दे सकते हैं, अपने गोल को अचीव कर सकते हैं।
लेकिन साथ में आपको ध्यान देना होगा कि मैं इन्वेस्ट कहाँ कर रहा हूं, अपने समय को नष्ट किस जगह पे कर रहा हूं। ये बहुत बड़ा आपके जीवन में मैं कह सकता हूं कि सफलता का कारण बनेगा, आपके जीवन में बहुत बड़ी सफलता का राज खुलेगा। इसलिए आपको सदैव यह ध्यान रखना है कि मैं कर क्या रहा हूं और कहां इन्वेस्ट कर रहा हूं। साथ ही साथ अगर आप पारिवारिक जीवन से काफी टाइम से, पारिवारिक कलेश से मिथुन राशि वाले काफी टाइम से अगर आप परेशान थे मित्र, तो आपको इस मंथ में पारिवारिक जीवन से सुख प्रदान होगा, लेकिन आपको पड़ोसियों से और मित्रवत व्यवहार से बचना होगा। स्वयं के माता पिता तो जरूर प्रेम करेंगे, लेकिन किसी तीसरे व्यक्ति की उंगली आपके जीवन में कुछ अलग न करवा दे, इस चीज को ध्यान रखना होगा और अपने निज कान के पक्के बनना होगा। अगर अपने कान से आप किसी की बातों को सुने तो ही विश्वास करें, अगर कान से बिना सुने हुए बातों पर विश्वास किसी अन्यत्र व्यक्ति के करेंगे तो मित्र पीड़ा आपको निश्चित ही प्रदान होगी। विदेश यात्रा में मित्र इस मंथ में आपको सफलता प्रदान होगी, लेकिन विदेश यात्रा आपको अगर करनी है या उसके लिए अप्लाई करनी है तो आप डेट नोट कर लीजिए, तेरह अक्टूबर से लेकर बाईस अक्टूबर का समय आपके लिए मित्र अच्छा होगा। साथ ही साथ अगर आप आर्थिक तंगी से गुजर रहे थे या आप कर्ज से परेशान थे तो कर्ज मुक्ति के लिए भगवान श्री कुबेर की एक प्रतिमा लाएं और कुबेर की प्रतिमा ला करके श्री सूक्त या कनकधारा का नित्य प्रति पाठ आप करें। कुबेर की प्रतिमा आपको नहीं मिल रही है भगवान श्री कुबेर की प्रतिमा, तो आप मां लक्ष्मी की प्रतिमा को लाएं, लाल आसन बिछाकर ओम अंगम हरे पुलक भूषण माश्रयंती भृंगांगनेव मुकुलाभरणम तमालम अंगीकृताखिल विभूतिरपांगलीला मांगल्यदास्तो मंगल देवताया मुग्धा मुहुर्वसत वदने मुरारे प्रेमत्रपा प्रणतानि गता गतानि मालादृश्योर्मधुकरी महोत्पलेया शामे श्रीं सागर शंभवाय विश्वामरेन्द्र पद विभ्रमादान दक्षमानंद हेतुरधिकम मुर्बिद्दसोपि ईशन सहित मयि क्षणमीक्षणार्धम इंदियोरुदर सहोदर मिंदराय। इस मंत्र के साथ पूरे कनकधारा स्तोत्र का पाठ करें, निश्चित ही आपको आर्थिक तंगी से मित्र मुक्ति मिलेगी। आपके जीवन में मां लक्ष्मी आपकी धन की पोटली को भरेंगी। संभव हो तो तिजोरी में सफेद कौड़ी डलवाएं, सफेद कौड़ी को अपने तिजोरी में रखें। अगर पॉसिबल है तो स्फटिक का खचुहा अपने काउंटर पर, अपने रिसेप्शन टेबल पर रखें। निश्चित आपके व्यापार में, आपके परिवार में धन की तंगी खत्म होगी। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आगे फिर आपसे मिलेंगे किसी नए टॉपिक, किसी नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय सीताराम।